हेलो दोस्तों तो आज हम बनाएँगे भिंडी के चटनी और इसका स्वाद खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और बहुत ही आसान तरीके से इसकी चटनी बनते हैं। तो अगर आपको भी चटनी खाना अच्छा लगता है तो चलिए बनाते हैं भिंडी की चटनी बहुत ही आसान तरीके से और एकदम चटपटा टेस्टी। तो यहाँ पे हम भिंडी ले लिए हैं और इसे हम पानी से अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। पानी साफ़ कर, पानी से साफ़ करने के बाद इसे हम पोंछ लिए हैं। उसके बाद दो टुकड़े में इसे हम काट लेंगे, देख लेंगे भिंडी में कीड़ा वगैरह रहता है तो उसे हम चेक कर लेंगे। फिर गैस पे तवा चढ़ाएँगे और तवा को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम भिंडी को डालेंगे तवा पर। इस तरह हल्का सा इसके जो पानी है इसे हम सुखा लेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक डेढ़ चम्मच बराबर तेल। कोई भी तेल इसमें डाल सकते हैं, सरसों तेल या रिफाइन तेल। तेल डालकर इसे में, इसमें थोड़ा सा हम नमक डालेंगे, चुटकी भर, ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। आगे भी हमें नमक डालना है तो इसमें हम चुटकी भर ही नमक डालेंगे और इसे बढ़िया से इसे हाई फ्लेम पे इसे हम पकाएँगे। इस तरह हल्का भिंडी में कलर आने लगेगा तो गैस को मीडियम कर देंगे और इसमें हम डालेंगे दो चार लहसुन की कलियाँ। लहसुन अगर नहीं खाते हैं तो आप लहसुन हटा सकते हैं और इसी में हम डालेंगे। यहाँ पे हमने कुछ मूंगफली के दाने लिए हैं, इसमें हम डालेंगे एक मुट्ठी बराबर लिए हैं। यहाँ पे एक टमाटर को हम चार भाग में काट काट लेंगे छोटे छोटे इसके टुकड़े। इसी में डाल करके और अच्छे से इसे हम फ्राई करेंगे इस तरह। अच्छे से जब भुना जाए तो इसे हम निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है और बहुत ही अच्छे से भुना गया है। भिंडी जो है एकदम अच्छे से लाल हो चुका है तो इसे हम निकाल लेंगे। अब इसे हम मिक्सी जार में रखेंगे या आप इसे किसी भी चीज़ में आप इसे कूट कर भी ले सकते हैं या आप सिलवट्टे पर भी पीस करके ले सकते हैं। तीखा बराबर इसमें हम हरी मिर्च रखेंगे तो यहाँ पे हम एक हरी मिर्च को तोड़ करके ले लिए हैं और इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके अच्छे से इसे हम एकदम महीन पीस लेंगे। अब इस चटनी में हम नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे, थोड़ा सरसों का तेल डालेंगे, नींबू का रस डालेंगे। नींबू का रस डालने से बहुत ही अच्छा चटपटा इसमें स्वाद आ जाता है। तो इस तरह हमारा मूंगफली और भिंडी की चटनी बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों। और इस चटनी के साथ आप रोटी पराठे के साथ भी खा सकते हैं, चावल दाल के ऊपर खा सकते हैं या आप इडली के ऊपर भी खा सकते हैं, डोसे के ऊपर भी आप खा सकते हैं। इतना टेस्टी ये चटनी बनता है और इसका खाने में स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है दोस्तों। तो इस तरह भिंडी और मूंगफली की चटनी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, जो कि बहुत ही ज़्यादा चटकार बनता है और खाने में लाजवाब होता है दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आज की चटनी की रेसिपी आप सभी को अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँगी उसकी नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। धन्यवाद आप।